बीजेपी के बहुमत परिक्षण पर अब सब की निगाहिट टिकी हुई है एंसेपी ने ता नवाब मलिक का बड़ा बयान आया है उन्होंने का है कि बहुमत नहीं होने की स्तिती में शुरू हो जाएगी विधायकों की खरीद परो तो अगर बीजेपी विफल होती है तो हम वेकलपिक सरकार बनाने की कोशिश करेंगी बीजेपी के फ्लोट टेस्ट की बाद तयार होगी आगे की रणनेती तो सब की निगाहें अब 11 नवंबर को होने बाले फ्लोट टेस्ट पर टिकी हुई है क्योंकि 11 नवंबर को सबसे बड़ी पार्टी जिस तरे से बीजेपी भर कर आई है तो ऐसे में कोशिश यहां पर एं रहेगी कि बीजेपी बहुमत साबित कर दे लेकिन अगर बहुमत साबित नहीं कर पाती है तो नवाप मलिक ने जिस तरे से बयान दिया है उससे उनका कहना है कि बहुमत साबित नहीं होता है तो ऐसे सिती साफ हो जाएगी और बीजेपी अगर सरकार बनाने में विफल रहती है तो हमारे पास विकल्थ है और हम फिर आगे की रणनीती को लेकर विचार करेंगे